हाँ रूफीक्स सैमसंग जे सेवेन नेक्स्ट सेलूलर नेट्रोक नॉट एवलेवल प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभीका तिकिराज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है सेलूलर नेट्रोक नॉट एवलेवल प्रॉब्लम कैसे फिक्स कर सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों सेलूलर नेट्रोक यानि आपका मोबाइल नेट्रोक ठीक है अगर यहाँ पर एवलेवल नहीं है आपको नेट्रोक नहीं मिल पा रहा है तो कैसे आपको फिक्स करना होगा आज के इस वीडिय शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकून को क्लिक करें अगर आप आप ओनलाइन पैसा कमाना चाते हैं तो वीडियो description पर link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं चले दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर करना क्या है अगर आपका cellular network available नहीं है तो आप दोस्तों अपने sim card को जेक कर दीजिए यानि कि sim card को mobile से बाहर पर निकालना है mobile को restart करना है उसके बाद sim card को अंदर पर भर देना है इंसर्ट करना है ठीक है और चेक करके देखे आपका problem solve हुआ है या नहीं हुआ है अगर solve हो जाते ठीक है अगर नहीं हो रहाए एक बार flight mode को on करके देखें ठीक है flight mode on करके 30 चेक कर ले ठीक है अगर सॉल्फ हो जाते है प्रॉब्लेम ठीक है अगर आपको आभी भी प्रॉब्लेम आ रहा है तो कनेक्शन्स पे जाए अगर आपका एर्टल से में तो एर्टल नेट्रोक ही यूज़ करें उसमें रेजिस्टर कीजिए अगर जियो है तो जियो में रेजिस्टर कीजिए जियो सी में एर्टल पे रेजिस्टर नहीं हो सकते है एर्टल सी में जियो पे रेजिस्टर नहीं हो सकते है तो यह चीज़ आपको ध्यान पर रखना है और यहाँ पे आपका नेट्रोक सेटिंग एक बार रिसेट जरू करना उसके लिए जेनरल मेनेजमेंट पे जाए रिस NETROCK पर जाके reset setting में डबा के mobile password भर देना और netyak setting को reset करना है तो इस तरहे से दोस्तों आपका CELUR центр not available problem fix Position जाएगा तो इस तरहे से आपको fix करना है by lige चांस अगर आपको आभी भी problem ढाते हैं तो वाइ-फाई-क मदद से इस करने के बाद fix हो जाएगा अगर आपके सीम पे ही प्रोब्लम है तो आप customer care को contact करके बात कर सकते हैं आपके सीम से नहीं कर पा रहा है दूसरे सीम से कर दीजिए क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है सीम डियक्टिवेट हो जाते हैं ठाके कई बार से वज़ें से सेलरे नेट्रों नहीं आ पाते हैं तो आप अगर एटल कुगल पर जाके वीच्यक आउट कर सकते हैं और यह दोस्तों एक चीज़ दियान रखे आपके एटल सीम पर प्रब्लम हरा है तो एटल सीम दूसरे वाले लेकि ही आपको call करना है जियो सीम पर प्रोल्म आ रहा है तो दूसरों को जियो सीम ठीक है घर वाले का फ्रेंज का जियो सीम से आप को पूछे मेरे इस नंबर पर प्रोल्म में क्या हुआ है वह आपको complete details बता देगा ठीक है लेकिन आप से वह कुछ जानकरी पूछेगा confirmation के लिए तो उसके बाद ही आपको पता चलेगा कि actual में problem किया हुआ है ठीक है जितने भी solution था यहाँ पर ठीक है जितने भी solution था मैंने यहाँ पर आपको दे दिया है simply आप उसको follow कर सकते हैं solve कर सकते हैं अपना problem अमिद करते हैं वीडियो पसने होगा thanks for watching